Welcome to SSS defence academy friends, आज के इस वीडियो सेशंस में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं एसएससी कांस्टेबल जीडी का जो एग्जामिनेशंस 24 नवंबर 2021 को ऑल शिफ्ट यानी फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट में जितने भी जीके, जीएस और हिंदी के क्वेश्चंस बने हैं और कैंडिडेट द्वारा जितने भी मुझे क्वेश्चंस भेजा गया है वो सारे क्वेश्चंस को आज के इस वीडियो सेशंस में डिस्कस करने वाला हूं। तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए फुल वॉच कीजिएगा। आने वाले शिफ्ट के लिए ये सभी क्वेश्चंस काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। जिन भी कैंडिडेट का नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जामिनेशन है उनको एक लेवल की जानकारी मिलेगा कि स्टडी का लेवल क्या है, करंट का लेवल क्या है। तो देखिए, फर्स्ट शिफ्ट के हमें टोटल 22 क्वेश्चंस मिला है, सेकंड शिफ्ट के 19 क्वेश्चंस मिला है और थर्ड शिफ्ट के 12 क्वेश्चंस मिला है। इस तरह तीनों शिफ्ट को मिलाकर 53 क्वेश्चंस मिला है, जिसका मैं आपको आंसर्स बताऊंगा। तो आप यहां से अपना आंसर्स मैच भी कर सकते हैं। देख सकते हैं प्रॉपर ढंग से शिफ्ट हुआ। ये जितने भी क्वेश्चन देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन है, ये सभी जेन्युइन क्वेश्चन है। देखिए, मेरा वीडियो भले ही लेट आता है, लेकिन आपको जो भी कंटेंट इस चैनल के माध्यम से दिया जाता है वो 100% रियल और ऑथेंटिक्स होता है। देख सकते हैं यहाँ से सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन है। इस तरह मैं थर्ड शिफ्ट के भी क्वेश्चन इंक्लूड किया हूँ। और फ्रेंड, मैं आपको बता दूँ, वीडियो सेशन जैसे ही एंड होगा तो कुछ देर बाद आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाइएगा तो वहाँ पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। मैं डेली बेस पे आप सभी को एग्जाम एनालिसिस दे रहा हूँ। जो भी नए कैंडिडेट है चैनल से जुड़े हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, क्योंकि मैं रेगुलर बेस पे आपको एग्जाम एनालिसिस देता हूँ। तो चलिए सबसे पहले फर्स्ट शिफ्ट के फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो ये 1928 में भारत आया था। क्वेश्चन सेकंड देखिए, आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? तो 22 भाषाएं हैं। क्वेश्चन देखिए थर्ड, किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 23 दिसंबर को किसान दिवस मनाया जाता है। फोर्थ देखिए, यूएस ओपन 2020 महिला खिताब किसने जीता था? तो नाओमी ओसाका ने जीता था यूएस ओपन 2020 महिला खिताब। फाइव देखिए, अर्थशास्त्र के जनक कौन है? एडम स्मिथ है। क्वेश्चन देखिए सिक्स, देव दिवाली जो देव दीपावली होता है कहाँ मनाया जाता है? ये वाराणसी में मनाया जाता है। क्वेश्चन सेवन देखिए, फूलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो फ्लोरिकल्चर कहलाता है। क्वेश्चन एट देखिए, गोल्डन लंगूर के लिए फेमस नेशनल पार्क कौन सा है? तो है Manas national park. Question nine देखिए, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम है फाइलोक्विनोन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टेंथ, रॉलेट एक्ट की स्थापना कब हुई थी? तो 1919 को हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको डेली बेस पे एग्जाम एनालिसिस दे रहा हूं, तो आप प्लेलिस्ट में एक बार जरूर विजिट कीजिएगा, वहां पर सभी अलग अलग डे का आपको एग्जाम एनालिसिस देखने को मिल जाएगा। SSC gd exam analysis नाम से है, जिसमें मैं 2011 से लेकर 2021 तक का अभी तक एग्जाम एनालिसिस और प्रीवियस क्वेश्चन दिया हूं, तो उसी प्लेलिस्ट में आपको ये सभी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्वेश्चन देखिए इलेवन, सितारा देवी किस किससे संबंधित है? तो ये कथक नृत्यांगना है सितारा देवी।
क्वेश्चन देखिए twelve, easy of doing business में भारत की रैंक क्या है? तिरसठवां है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टीन, प्रधानमंत्री उज्ज्वल उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब हुआ था? तो ये एक मई 2016 को हुआ था। क्वेश्चन फोर्टीन देखिए, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब हुआ था? तो ये 1936 में हुआ था अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना। फिफ्टीन देखिए, जीका वायरस किससे संबंधित है? तो ये जो जीका वायरस है ये फ्ले फ्लेवी वायरस परिवार से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन, एक ही पैरा ओलंपिक्स में दो मेडल जीतने वाली खिलाड़ी का नाम क्या है? तो उनका नाम है अवनी लेखरा। क्वेश्चन देखिए सेवनटीन, अरावली श्रेणी में की सबसे ऊंची चोटी, अरावली श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो गुरु शिखर की ऊंचाई कितना है? तो ये 1722 मीटर है। अगर बात करें फीट में तो 5676 फीट है, ये राजस्थान में है। क्वेश्चन देखिए एटीन, केंद्र शासित प्रदेश का उल्लेख किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो देखिए ये अनुच्छेद है दो सौ उनचालीस ए से लेकर 242 तक वर्णित है, ये भाग आठ में इस सबका उल्लेख मिलेगा। नाइनटीन देखिए, खूब लड़ी मर्दानी ओ तो डैश वाली रानी थी, तो यहाँ पर भरना था क्या होगा? तो झांसी वाली रानी थी, यहाँ पर रिक्त स्थान में झांसी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पो बारह पो बारह होना मुहावरे का अर्थ बताना था, बहुत लाभ होना होता है, काफी इंपॉर्टेंट मुहावरा है। ट्वेंटी वन देखिए, बर देखिए यहाँ पर ब्रह्मा का, यहाँ देखिए ब्रह्मा जो लिखा है इसका शुद्ध बर्तनी बताना है किस तरह, तो ये ब्रह्मा इस तरह लिखा जाता है। क्वेश्चन ट्वेंटी टू देखिए, सोना का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिए स्वर्ण, कंचन, स्वर्ण, धन, संपत्ति, ये सभी क्या है? सोना का पर्यायवाची शब्द है। अब देखिए सेकंड शिफ्ट के फर्स्ट क्वेश्चन, लोधी वंश के स्थापना किसने किया था? तो संस्थापक कौन थे? तो ये बहलोल लोधी थे। क्वेश्चन सेकंड देखिए, काकोरी ट्रेन डकैती कब हुई थी? 1925 ईस्वी में हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, मैं 2011 से लेकर 2019 के ऑल चौवन शिफ्ट का मैं आपको हिंदी का ई बुक दिया हूं, जिसमें मान लीजिए विलोम शब्द के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे एक जगह आपको मिल जाएगा, हैंड नोट्स मिलेगा। तो एक एक बार ई बुक जरूर देख लीजिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं। इसी तरह मैं जीके का भी ई बुक दिया हूँ, तो आप अगर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। क्वेश्चन थर्ड देखिए, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होते हैं? तो उपराष्ट्रपति होते हैं। क्वेश्चन फोर देखिए, नागालैंड का लोक नृत्य क्या क्या है? तो देखिए बहुत सारा है, यहाँ पर एक बांस नृत्य होता है, तितली नृत्य, चंगाई नृत्य, कुकी नृत्य, मयूर नृत्य, इसी में से कोई ऑप्शन आपको देखने को मिला होगा। फाइव देखिए, नियोन की संयोजकता कितना होता है? जीरो होता है। क्वेश्चन सिक्स देखिए, मार्च के बाद हिंदी का कौन सा महीना आता है? तो चैत्र आता है। क्वेश्चन सेवन देखिए, दीप, दीपिका मलिक ने किस ओलंपिक्स में पदक जीता था? तो रियो ओलंपिक्स 2016 में जीता था। क्वेश्चन एट देखिए, आईपीएल में पांच बार खिताब जीतने वाली टीम कौन है? तो यह है मुंबई इंडियंस। क्वेश्चन देखिए नाइन्थ, कमला हैरिस भारत में कहाँ से संबंधित है? चेन्नई तमिलनाडु से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर टेंथ देखिए, कह रहे हैं यहाँ पर फ्रेंच ओपन 2020 महिला खिताब किसने जीता जीता है? तो ये ईगा स्वाइटेक ने जीता है, पोलैंड से ये संबंधित है। क्वेश्चन देखिए इलेवन, सुभाष चंद्र बोस अंग्रेजों की नज़रबंदी से कब भाग गए थे? तो 1941 में भाग गए थे। क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, अगस्त में कश्मीर के उपराज्यपाल के रूप में शपथ किसने लिया है? तो मनोज सिन्हा ने लिया है। क्वेश्चन देखिए थर्टीन, सौवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो देखिए ये भारत और बांग्लादेश के बीच हुई भू सीमा संधि से संबंधित है। क्वेश्चन फोर्टीन देखिए, कविता लिखने वाली महिला को क्या कहते हैं? तो कवित्री कहा जाता है। ये शुद्ध वर्तनी में कई बार पूछा जाता है, कवित्री कैसे लिखा जाता है। क्वेश्चन फिफ्टीन देखिए, निर्जता का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा रुग्णता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन, कान भरना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? चुगली चुगली करना। सेवनटीन देखिए, बेटी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? पुत्री, सुपुत्री, ये सभी होता है, ऑप्शन में पुत्री था। एटीन देखिए, किनारा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ऑप्शन था कुल, ऋषि, त्रुपति, दंभ और केतु, तो हो जाएगा कुल। किनारा का पर्यायवाची शब्द होगा कुल। नाइनटीन देखिए, आदर का विलोम शब्द होगा अनादर। अब देखिए थर्ड शिफ्ट के फर्स्ट क्वेश्चन, सलार जंग संग्रहालय कहाँ स्थित है? काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार अलग अलग एग्जामिनेशन में पूछा गया है। तो ये सलार जंग संग्रहालय हैदराबाद में स्थित है। क्वेश्चन सेकंड देखिए, साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2020 किसे दिया गया? तो लुइस गिलिक को दिया गया है। ये एक अमेरिकी कवित्री है, ठीक। क्वेश्चन देखिए थर्ड, यहाँ पर कह रहा है घुड़खर अभ्यारण्य, यानी यहाँ पर घुड़खर मतलब होता है गद्दा अभ्यारण्य, यानी wild ass wild life sanctuary कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है। क्वेश्चन देखिए फोर्थ, चिराग शेट्टी का संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन से संबंधित है। क्वेश्चन फाइव देखिए, डिएगो माराडोना ने अर्जेंटीना को फुटबॉल वर्ल्ड कप कब जिताया था? 1986 में जिताया था। क्वेश्चन सिक्स देखिए, लड़ना का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो भिड़ना, युद्ध करना होता है। क्वेश्चन सेवन देखिए, हथेली पर सरसों जमाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? कठिन काम को तुरंत करना। क्वेश्चन देखिए एट, आस्तिक का विलोम शब्द क्या होता है? नास्तिक होता है। क्वेश्चन नाइन देखिए, फूल झरना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो मीठा वचन बोलना। क्वेश्चन टेन देखिए, उपेक्षा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो देखिए अनादर, तिरस्कार, अवहेलना, अपमान करना, ये सभी उपेक्षा का पर्यायवाची शब्द है। क्वेश्चन इलेवन देखिए, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम कब लाया गया था? लाया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में लाया गया था। एक ट्वेल्व क्वेश्चन में ये पूछा गया था 2020 का अर्जुन पुरस्कार किसे दिया गया? तो देखिए बहुत सारे, ये एग्जैक्ट नहीं था कि ऑप्शंस क्या था, आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जरूर कीजिएगा। तो ये रहा 24 नवंबर 2021 के ऑल शिफ्ट फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट के जीके और हिंदी के क्वेश्चंस। आई होप कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक प्यारा सा कमेंट्स और अपने फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एग्जाम एनालिसिस में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा जय हिंद।